सब्सक्राइब करें चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए दोस्तों।
Hello Dosto, स्वागत है आपका मेरी चैनल मिस्टर एटॉक में। मेरा नाम है अंकित। और दोस्तों, aadhar card एक ऐसा दस्तावेज है जो हर जगह पर रिक्वायर्ड है, ठीक है। आप जहां पर भी जाओगे वहां पर डॉक्यूमेंट के रूप में aadhar card है वो सबसे पहले आपसे मांगा जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों aadhar card है उसे एक ही पेज में आप दोनों साइड print kaise kar sakte ho, जी हाँ दोस्तों, पीडीएफ आप कैसे बना सकते हो। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और मैं, मैं आपको बताऊंगा कि आप aadhar card को set kaise kar sakte ho एक ही पेज में।
तो दोस्तों मैंने यहाँ पर एक डेमो aadhar card लिया हुआ है, तो इसको मैं ओपन करके दिखा देता हूँ। देखो कुछ इस तरह से आपका aadhar card है वो जॉइंट होगा, ठीक है। तो इसको आप वन पेज पे kaise kar sakte ho, तो हम मैं आपको पूरा प्रोसेस बताता हूँ। तो इसको क्लोज़ कर दो आप पहले, ओके। अभी यहाँ पर राइट क्लिक करना है और कॉपी पे क्लिक करना है और यहाँ पर फिर से राइट क्लिक करके पेस्ट कर देना है। तो दो हमारे पास aadhar card हो चुके हैं, ठीक है। अभी कोई एक पे क्लिक कर दो राइट क्लिक और ओपन विथ और paint पे क्लिक कर दो, ठीक है। तो paint पे आप जैसे ही क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर क्या करना है, पहले आपको कंट्रोल ए करना है। तो यहाँ पर ऊपर के ऑप्शन खुल जाएंगे और यहाँ पर क्रॉप वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर सिलेक्शन का ऑप्शन आएगा, तो आप सिलेक्शन कर लो जितना भी आपको क्रॉप करना है और फिर से क्रॉप वाले ऑप्शन पे क्लिक करो। तो देखो aadhar card जो वन साइड है वो क्रॉप हो चुका है, ठीक है। अभी कंट्रोल एस कर दो तो ये सेव हो गया, इसको क्लोज कर दो। देखो यहाँ पर एक हो चुका है। उसी तरह से राइट क्लिक करके ओपन विथ, यहाँ पर फिर से paint वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लो, फिर से कंट्रोल ए करो और यहाँ पर क्रॉप पे क्लिक करके फिर से आप सिलेक्ट कर लो दूसरा पेज, ठीक है। तो ओके, उसके बाद फिर से क्रॉप पे क्लिक करोगे तो ये आपका बैक aadhar card का साइड भी आ चुका है। रिफ्रेश कर दो तो देखो, देखो aadhar card दोनों साइड वाला आ चुका है। तो अभी हमें एक राइट क्लिक करके एक वर्ड फाइल यहाँ पर ओपन करनी है। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट हमें ओपन करना है। यहाँ पर आप इसका नेम कोई भी रख सकते हो, मैं यहाँ पर इसको लिख देता हूँ aadhar card, ओके। और यहाँ पर जो दोनों पेजेस है आगे के पीछे के aadhar card के, वो दोनों आप कॉपी कर लो, राइट क्लिक करके दोनों सिलेक्ट करके कॉपी कर लो। वर्ड फाइल आपको ओपन कर लेनी है यहाँ पर, ओके। और यहाँ पर राइट क्लिक करके पेस्ट कर देना है। तो अब ये दोनों साथ में आए, आया, आ चुके हैं। तो यहाँ पर एक सिलेक्ट कर लो और एंटर करो। एंटर जैसे करोगे तो आगे पीछे यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। अभी हम इसको बीच में कर देते हैं, तो यहाँ पर फॉर्मेट कर दो। इसको आप खींच के लंबा भी कर सकते हो, जितना चाहे उतना आप यहाँ पर अलाइनमेंट इसको सेट कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर गैप छोड़ देते हैं थोड़ा, एंटर डाल के। तो देखो हमारा जो कार्ड है वो हो चुका है। अगर यहाँ पर आप aadhar card print करना चाहो तो डायरेक्ट print भी इसे कर सकते हो, लेकिन अभी हमें क्या करना है, इसको पीडीएफ फाइल में करना है फॉर्मेट में, ठीक है। तो आप अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लो। ब्राउज़र में यहाँ पर आपको लिखना है वर्ड टू पीडीएफ और एंटर कर देना है। तो दोस्तों पहला ऑप्शन है जो आपको सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर देखो सिलेक्ट वर्ड फाइल, उस पर क्लिक कर दो। आपका वर्ड फाइल जहाँ पर भी है वो फोल्डर ओपन करो और अपना वर्ड फाइल है वो सिलेक्ट करके ओपन पे क्लिक कर दो। नीचे अभी यहाँ पर देखो आपको कन्वर्ट टू पीडीएफ पे क्लिक करना है।
तो दोस्तों ये अभी कन्वर्ट हो रहा है पीडीएफ में, वर्ड वर्ड टू पीडीएफ, ठीक है। तो देखो यहाँ पर डाउनलोड पीडीएफ आ चुका है, तो यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक करना है। अभी आप जहाँ पर भी इसको डाउनलोड करना चाहो, जिस फोल्डर में रखना चाहो फोल्डर सिलेक्ट कर लो और यहाँ पर सेव पे क्लिक कर दो। तो दोस्तों हमारा जो पीडीएफ फाइल है वो सेव हो चुका है। देखो यहाँ पर आ चुका है पीडीएफ। इसको अगर आप सीधा ओपन करोगे तो देखो जो aadhar card है वो एक ही पेज के एक ही साइड में दोनों, मतलब कि front और बैक पेज दोनों यहाँ पर आ चुके हैं दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना aadhar card है वो एक ही साइड पे print कर सकते हो। अभी आप इसको व्हाट्सअप पे भी ले सकते हो, अपने ईमेल पे, ड्राइव पे, जहाँ पर भी चाहो इतनी बार शेयर कर सकते हो, print भी निकाल सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों aadhar card रिलेटेड और भी वीडियोज़ है वो आपको मेरी चैनल पे मिल जाएंगे। देखो यहाँ पर आप सर्च करोगे तो यहाँ पर जितने भी आप मेरे aadhar card related videos मैंने अपलोड किए हैं वो सारे वीडियोज़ यहाँ पर आपको मिल जाएंगे दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना, ठीक है दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching.